हेलो।
हेलो।
जी बोलिए।
सर सी जी में बात हो रही है?
हाँ।
आ, सर वो ट्वेंटी नाइन को नोटिफिकेशन आया था कि सीजी पुलिस का एग्ज़ाम है करके प्री का तो सर उसी डेट पे हम लोग का एग्ज़ाम भी फंस रहा है सर सी का।
अच्छा। ये काफ़ी मुश्किल से तो डेट आया है जी, है ना?
तो सर वो फिर
आप खुद ही देख पा रहे होंगे। देख लीजिए, अगर संयुक्त बहुत लोग हैं तो फिर संयुक्त रूप से आके यहाँ के एप्लीकेशन वगैरह जो भी है व्यापम में फिर सर से मिल के आप लोग उससे चर्चा कर सकते हो।
हम्म। हाँ हाँ सर क्योंकि सेम डेट पे हो जा रहा है तो दिक्कत होगा ना सर क्योंकि सिलेबस भी आउट ऑफ दोनों का
वही ना। आके मिलना चाहें तो सर से इस संबंध में मिल सकते हो आप लोग, बहुत लोग होंगे एक साथ तो।
बहुत लोग तो सर मे बी कम से कम पाँच छः लोग की मेरे अकेले आने पे।
ठीक है, देख लो जैसा भी है ना।
ठीक है सर thank you.
हरे कृष्णा दोस्तों, मैं दीपांशु स्वागत करता हूं आपका CGPSC VYAPAM में। ये क्लिप आप लोगों ने पूरा सुना होगा। वैसे इस क्लिप की पुष्टि हम नहीं करते, लेकिन अगर ये क्लिप सही साबित होता है तो ये कहीं ना कहीं एसआई भर्ती की डेट बढ़ाने का एक नया मामला सामने आ रहा है। मैंने आज सुबह की वीडियो में ही अभ्यर्थियों को समझाया था कि देखिएगा ऐसा करना सही नहीं होगा, क्योंकि आप सभी को मैं ये बताना चाहूँगा कि इंसान को हमेशा एक नाव में पाँव रखना चाहिए, दो नाव में पार जो आप पैर रखेंगे तो आप हमेशा डूबेंगे। और आप लोग यही कर रहे हैं, एक तरफ आपको लग रहा है कि आप सीजी टेट का एग्जाम भी दिलाएंगे और एक तरफ आपको लगता है नहीं आपको एसआई भी भरना है। आपको दोनों में से कोई एक ही चूज करना पड़ेगा, अन्यथा आप लोग ना इधर के रहेंगे ना उधर के रहेंगे। इसी वजह से आप लोग डेट बढ़ाने के संदर्भ में उचित होगा कि आप लोग डेट बढ़ाने के लिए ये कदम ना उठाएं, क्योंकि ये जो भर्तियां हैं सत्तर हज़ार युवा जो पिछले पाँच साल से इंतजार कर रहे हैं, कुछ लोगों की वजह से उनके जो सपने पे कहीं ना कहीं फिर से बाधा जो है दिखने को मिलेगी और साथ में युवा भी आक्रोशित हो जाएंगे अगर आप लोग ऐसा कदम उठाएंगे तो। तो इसी वजह से बड़ी ही शांतिपूर्वक आप लोग अपना कोई भी एक टारगेट करें, या तो एसआई भर्ती का एग्जाम दिलाए या तो सीजी टेट का एग्जाम दिलाए। दोनों ही एग्जाम जो है अगर यहाँ पे क्लैश होता है तो फिलहाल वर्तमान में अगर हम गलती की बात न करते हुए ये देखें कि आपके लिए क्या सही है, क्योंकि अगर चलिए व्यापमं ने आपको समय दे भी दिया पंद्रह दिन, तो क्या पंद्रह दिन में आप इतने बड़े सिलेबस को कवर कर पाएंगे? जवाब है नहीं, क्योंकि सिलेबस बहुत ज़्यादा है, बड़ा है व्यापमं का, जो पीएस जो बोलना चाहिए प्री का है, ऐसा ही प्री का जो सिलेबस है, और अगर आप फोकस करके पढ़ेंगे तभी आपका हो पाएगा। ऐसे में ना आप इधर के रह पाएंगे ना उधर के। इसी वजह से आप लोग सिर्फ किसी भी एक एग्जाम को टारगेट करें। रही बात व्यापमं को भी देखना चाहिए आने कि कौन सा जो है सेंट्रल एग्जाम वहाँ पे पढ़ रहा है, क्योंकि नहीं आप लोगों ने बहुत देर बाद जो है जो है डेट डिसाइड किया है। अगर और अगर आप लोग को डेट डिसाइड करना भी था तो थोड़ा सा तिथि देख लेना था कि कौन से वहाँ पे सेंट्रल का एग्ज़ाम क्लैश तो नहीं हो रहा है, स्टेट का एग्ज़ाम तो क्लैश नहीं हो रहा है, और उसके बाद जो है एग्ज़ाम रखते तो कहीं ना कहीं बच्चों के भविष्य के साथ भी कहीं ना कहीं खिलवाड़ जो है वो ना होता। फिलहाल यहाँ पे ये तो था। इसके साथ साथ जो सीजी टेट के संबंध में भी व्यापमं ने नोटिस जारी किया है, जैसा कि आपके स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, यहाँ पे व्यापमं ने सीजी टेट के जो हाई कोर्ट गए थे, जो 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 अभ्यर्थी, लगभग 200 से ज़्यादा अभ्यर्थी है, वो हाई कोर्ट गए थे और जो भी त्रुटि था उनको बाकायदा फिर से जो है उनका अंक सूची सुधारा गया है। तो वहाँ पे जो 200 से ज़्यादा अभ्यर्थी है वो जाके व्यापमं की साइट पे वो फिर से अपना जो है डाउनलोड कर सकते हैं। क्या सीधी सी बात है, अपना अंक सूची, ठीक है। तो यही अपडेट देना था। बस आप लोग का दरख्वास्त ये है कि आप लोग तिथि को बढ़ाने की अपेक्षा अपने पढ़ाई को बढ़ाएं, जिससे कि आपका चयन हो सकता है। फिलहाल लोग वैसे घबराए हुए हैं कि पंद्रह दिन हम लोग को दस दिन मिला है, दस दिन में ऐसे की तैयारी कैसे करें। तो बस एक ही फॉर्मूला अपनाइएगा, ज़्यादा से ज़्यादा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनाइए, इससे ज़्यादा बोलना चाहिए नहीं कहा जा सकता आज की डेट पे, क्योंकि देखिएगा दस दिन है, दस दिन में आपको जितना भी ज़्यादा सब्जेक्ट कवर हो सकता है। फिलहाल मैं इसके लिए एक अलग से वीडियो बनाऊंगा, प्रॉपर वीडियो, कि आपको किस आ, बोलना चाहिए विषय पर ज़्यादा फोकस करना चाहिए, किस विषय के किस टॉपिक पर ज़्यादा फोकस करना चाहिए। और ये बताना चाहूँगा कि ये जो है आ, तीन चार चरणों में है ये परीक्षा। पहले प्री होगा, उसके बाद फिर मेंस होगा, फिर फिजिकल होगा, फिर इंटरव्यू होगा। तो आप लोग इसके लिए थोड़ा सा निश्चिंत रहिएगा, क्योंकि थोड़ा सा पेपर जो है वो थोड़ा ईजी लेवल पे आएगा, क्योंकि ये जो है पुलिस लेवल की परीक्षा है और पुलिस भर्ती की परीक्षा है, एक बात। दूसरी बात, इसकी योग्यता देखे और पूरा चीज़ें मैटर करती है कि जब कोई भी परीक्षा तीन चार चरणों में होती है तो वो जो है धीरे धीरे वहाँ पे जो लेवल है वो एकदम से बढ़ाया नहीं जाता, अन्यथा जो है अभ्यर्थी ही नहीं मिल पाएंगे। तो इससे अच्छा है कि कहीं ना कहीं लेवल को भी थोड़ा स्टैंडर्ड रखा जाता है, ताकि जो है जो अच्छा पढ़ा लिखा व्यक्ति है वो भी, और साथ में जिसका फिजिकल भी अच्छा है उसका भी चयन हो सके। तो आप लोग हड़बड़ाइए नहीं, वही बड़े आराम से ज़्यादा से ज़्यादा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व करिएगा, यही हमारा सजेशन है फिलहाल। और विस्तारपूर्वक इस पर बातचीत चलेगी, लेकिन अभ्यर्थियों को यही कहूँगा कि डेट को आगे ना बढ़ाए, जैसे ने शासन ने डिसाइड किया है वैसा होने दीजिए। फिलहाल आज का वीडियो यहीं तक।